क्योंकि मैं भी आप हूं। Ready.
So hello guys, welcome for your channel AV box office. दोस्तों आज के दिन हम बात करेंगे चार बड़ी फिल्मों के तहलका Box office collection और दोस्तों एडवांस बुकिंग के बारे में। जी हां, आज हम बात करेंगे फिल्म जवान मूवी के अभी तक के एडवांस बुकिंग यूएसए collection के बारे में और दोस्तों आपको बताएंगे dream girl मूवी के second day box office prediction के बारे में। साथ ही साथ दोस्तों हम बात करेंगे फिल्म Gadar 2 के सोलह दिनों के Box office collection के बारे में और दोस्तों आपको बताएंगे फिल्म सलार मूवी के अभी तक के एडवांस बुकिंग collection के बारे में। तो दोस्तों अगर आप भी प्रभास सर, शाहरुख खान सर और दोस्तों फैन है Sunny Deol सर के, तो आपके और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। दोस्तों अगर हम बात करें सबसे पहले फिल्म Gadar 2 की, तो ये फिल्म एक mass entertaining action thriller film है जिसके अंदर आपको Sunny Deol, अमीषा पटेल और उत्कर्ष शर्मा जैसे बेहतरीन और दमदार एक्टर काम करते हुए नजर आते हैं। दोस्तों खुशी की बात तो ये है कि मूवी के अंदर तबीयत से एक्शन बताने के बावजूद हम सभी के बीच में मूवी का बज़ आज भी इतना अच्छा बना हुआ है कि ये फिल्म आज भी इतना अच्छा collection कर रही है जो कि बड़ी बड़ी फिल्में अपनी ओपनिंग नहीं ले पा रही। जी हाँ दोस्तों, मूवी का बज़ आज भी काफ़ी ज़्यादा शानदार बना हुआ है। यही कारण है कि मूवी ने अपने पहले दिन चालीस करोड़ दस लाख रुपए का collection करा था। फिल्म ने अपने पहले हफ्ते में दो सौ चौरासी करोड़ रुपए कमाए थे और दोस्तों फिल्म ने अपने दूसरे हफ्ते में लगभग एक सौ चौंतीस करोड़ सैंतालीस लाख रुपए का collection करा है, जिसके चलते दोस्तों ये फिल्म अपने पंद्रहवें दिन लगभग छः करोड़ रुपए का प्रिडिक्शन बता रही थी और दोस्तों ये फिल्म अपने सोलहवें दिन लगभग कारोबार करते हुए नजर आ रही है पाँच करोड़ रुपए का, जिसके चलते इस फिल्म का सोलह दिनों का इंडियन नेट collection चार सौ सैंतीस करोड़ रुपए, फिल्म का ग्रॉस collection पाँच सौ चार करोड़ रुपए और फिल्म ने विदेशी मार्केट से कमा लिए पचास करोड़ रुपए, जिसका वर्ल्ड वाइड ग्रॉस collection पाँच सौ चौपन करोड़ रुपए हो चुका है। तो दोस्तों यहाँ पर Gadar 2 हो चुकी है ऑल टाइम मेगा ब्लॉकबस्टर। वहीं पर दोस्तों अगर हम बात करें फिल्म dream girl 2 की, तो दोस्तों आप सभी को पता है कि ये फिल्म एक कॉमेडियन एंटरटेनिंग फिल्म है जिसके अंदर आपको आयुष्मान खुराना, अनन्या पांडे, परेश रावल और राजपाल यादव जैसे बेहतरीन और दमदार एक्टर काम करते हुए नजर आते हैं। दोस्तों मूवी की खास बात यह है कि इस मूवी के अंदर एक बाप होता है और एक बेटा होता है जिनके सर के ऊपर कई सारा कर्जा होता है और दोस्तों वो लोन होने की वजह से इस मूवी के अंदर एक आदमी होता है जो कि हीरोइन का बाप होता है और दोस्तों वो होता है बैंकर और उसी के बैंक से आयुष्मान खुराना के पिताजी ने काफ़ी सारा लोन लेके रखा होता है। तो दोस्तों उनके कहने का मतलब होता है कि आप ये लोन को चुकाइए और आपके अकाउंट में पच्चीस लाख रुपए लेके आइए, तब जाके मैं अपनी बेटी की शादी तुम्हारे से करूंगा। तो दोस्तों आयुष्मान खुराना जुट जाते हैं अपना लोन चुकाने में और दोस्तों उस लोन को चुकाने के लिए उनको पूजा का सहारा लेना पड़ता है। अब दोस्तों पूजा कौन है ये आपको dream girl 2 देखने के बाद पता चल जाएगा। दोस्तों मूवी के अंदर इतना ज़्यादा मज़ा आता है, इतनी ज़्यादा हंसी आती है, जिसके क्या कहने। इस मूवी का पब्लिक रिव्यू भी आपको हमारे चैनल पर मिल जाएगा, आप जाके चेक कर सकते हैं। हाल फिलहाल में बात करें फिल्म के सेकेंड डे के रिव्यू के बारे में और दोस्तों इस मूवी की ऑक्यूपेंसी के बारे में, तो मूवी की जो मॉर्निंग की ऑक्यूपेंसी है वो 25% यानी कि 25% की देखने के लिए मिलती है। मूवी की आफ्टरनून की ऑक्यूपेंसी 34% यानी कि 34% की देखने के लिए मिलती है। इवनिंग की ऑक्यूपेंसी 40% यानी कि दोस्तों 40% की देखने के लिए मिलती है। और इस मूवी की जो नाइट के शोज है उसकी ऑक्यूपेंसी 45% यानी कि 45% की देखने के लिए मिलती है, जिससे कहना गलत नहीं होगा कि इस मूवी ने जहाँ पर अभी तक हम सभी के बीच में एक लाख पंद्रह हजार बावन टिकटें सेल कर दी है, वहीं पर इस फिल्म का एडवांस बुकिंग का केवल दूसरे दिन का कलेक्शन दो करोड़ बानवे लाख रुपए का था। और दोस्तों जिस हिसाब से मूवी का बस क्रेज और ऑक्यूपेंसी देखने के लिए मिल रही है, फिल्म dream girl 2 हम सभी के बीच में कारोबार करते हुए नजर आ रही है अपने दूसरे दिन का तेरह करोड़ अस्सी लाख रुपए। और दोस्तों अगर फिल्म dream girl 2 ने अपने दूसरे दिन तेरह करोड़ रुपए का कलेक्शन कर लिया तो फिल्म का दो दिनों का इंडियन नेट कलेक्शन तेईस करोड़ पचास लाख रुपए हो जाएगा, यानी कि दोस्तों फिल्म हो जाएगी ऑल टाइम मेगा ब्लॉकबस्टर। वहीं पर दोस्तों अगर हम बात करें फिल्म सलार मूवी के बारे में, तो दोस्तों ये फिल्म एक पैन इंडिया फिल्म है जिसके अंदर आपको mega star Prabhas sir, Shruti Haasan, Prithviraj और जगतपति बाबू जैसे बेहतरीन और दमदार एक्टर काम करते हुए नजर आ रहे हैं। दोस्तों मूवी की खास बात यह है कि मूवी के अंदर आपको इस बार प्रभास सर एक डायनासोर के रूप में नजर आएंगे, जिसका कॉन्टैक्ट होगा के जी एफ चैप्टर 2 और के जी एफ चैप्टर 3 से। और दोस्तों आपको पता चलेगा कि आखिरकार सलार मूवी हम सभी के बीच में कितने बड़े लेवल पर शूट करी गई है। और दोस्तों प्रशांत नील ने आखिरकार 200 करोड़ रुपए में इस मूवी के अंदर ऐसा क्या डाला कि ये फिल्म 1500 से 2000 करोड़ रुपए का कलेक्शन करेगी। वैसे आपको जानकारी के लिए बता दें कि फिल्म सलार, जिसको हिंदी, तमिल, तेलुगु, मलयालम, कन्नाडा जैसी कई सारी भाषाओं में रिलीज़ करा जाएगा, जिनमें से एक भाषा इंग्लिश भी शामिल होने वाली है। और यही कारण है कि साइन मार्क के साथ में मिलकर इस फिल्म ने यानी कि सलार मूवी ने यूएसए एडवांस बुकिंग में ताबड़तोड़ कलेक्शन कर लिए हैं। जी हाँ, आपको जानकारी के लिए बता दें साइन मार्क जिनके 8 नेशनल चेन से और दोस्तों साइन मार्क के पास में अकेले ही 350 स्क्रीन से, जिसके अंदर दोस्तों फिल्म ने हम सभी के बीच में ताबड़तोड़ कलेक्शन करे हैं। अब दोस्तों बात करी जाए कि सलार मूवी अभी तक यूएसए के अंदर कितने करोड़ रुपए का एडवांस बुकिंग कलेक्शन कर चुकी है, तो दोस्तों आपको सबसे पहले जानकारी के लिए बताना चाहेंगे कि एक्सडी जो कि यूएसए में टॉप नंबर की मानी जाती है ऑडी, वहां से इस फिल्म ने एक करोड़ सत्तावन लाख रुपए कमा लिए है। उसके बाद में सिमी, जहां पर दोस्तों इस फिल्म ने 73,000 यानी कि दोस्तों तिहत्तर हज़ार रुपये का कलेक्शन कर लिया है। वहीं पर दोस्तों I am x जहां पर ये इस फिल्म के तीसरे नंबर पे आती है, बत्तीस हज़ार वहाँ से इस फिल्म ने कलेक्शन कर लिया है। और दोस्तों मूवी दो लाख पचपन हज़ार डॉलर का हो चुका है, जहां पर दोस्तों इस मूवी को हम सभी के बीच में शूट और लोकेशंस दी गई है दो सौ बाईस।
इस मूवी के शोज है छः सौ तिरसठ और इस मूवी ने अभी तक आठ हज़ार सौ टिकटें सेल कर दी है। यानी कि दोस्तों ये film totally all time superhit साबित हो चुकी है। अभी तो केवल इस मूवी को रिलीज़ होने में थर्टी टू से थर्टी वन डेज बचे हुए हैं, उसके बावजूद इस फिल्म ने ताबड़तोड़ कलेक्शन करना शुरू कर दिए। यानी कि आप सोचिए कि जब फिल्म सलार Box office के ऊपर रिलीज़ होगी तो कितनी बड़ी ओपनिंग लेने वाली है। इसी के साथ दोस्तों अगर हम बात करें एटली कुमार के डायरेक्शन में बनने वाली one of the best film Jawan movie के बारे में, तो दोस्तों ये फिल्म एक एक्शन थ्रिलर स्पाई मूवी है जिसके अंदर आपको शाहरुख खान, नयनतारा, विजय सेतुपति और दीपिका पादुकोण का कैमियो देखने के लिए मिलेगा। मूवी का बजट ढाई सौ करोड़ रुपए बताया जा रहा है और मूवी को Box office पे रिलीज होने में ज़्यादा समय का समय नहीं बचा हुआ है। जबकि दोस्तों मूवी आपको हिंदी, तमिल, तेलुगु, मलयालम, कन्नाडा लैंग्वेज के अंदर रिलीज होते हुए नजर आएगी और दोस्तों मूवी को हिंदी से इंग्लिश लैंग्वेज में भी डब करा जा रहा है। अब दोस्तों बात करी जाए कि मूवी का बज़ और क्रेज़ कैसा बना हुआ है, तो दोस्तों जवान मूवी का जो ग्राउंड लेवल का प्रमोशन है वो दोस्तों काफ़ी तगड़ा हो चुका है और दोस्तों इस मूवी का बज़ और क्रेज़ सातवें आसमान पर पहुँच चुका है, जिससे कहना गलत नहीं होगा कि जवान मूवी आखिरकार हम सभी के बीच में एक काफ़ी बड़े लेवल पे काम करते हुए नजर आ रही है। ऐसे में अगर हम बात करें कि जवान मूवी हम सभी के बीच में कितने बड़े लेवल पे प्रोड्यूस करी जाएगी, तो आपको बता दें कि यूएसए जहां पर दोस्तों साइन मार्केट के द्वारा जवान मूवी ने अभी तक एडवांस बुकिंग में ताबड़तोड़ कलेक्शन करें। दोस्तों इस फिल्म ने कुछ समय पहले एक सौ पचपन, एक लाख पचपन हज़ार डॉलर का एडवांस बुकिंग कलेक्शन करा था। उसके दोस्तों एक दिन बाद फिल्म का एडवांस बुकिंग एक लाख इकसठ हज़ार डॉलर का हो चुका था। और दोस्तों फाइनली अब हम सभी के बीच में जवान मूवी का एडवांस बुकिंग कलेक्शन एक लाख बानवे हज़ार डॉलर का हो चुका है, जहां से इस फिल्म ने हिंदी वर्जन का कलेक्शन कर लिया है एक करोड़ सत्तावन लाख चार हज़ार चार सौ रुपये का, जो कि दोस्तों अपने आप में एक काबिल तारीफ है। और इस मूवी को शोज दिए गए हैं चार सौ सात। वहीं पे इस फिल्म का हम सभी के बीच वहीं पे दोस्तों ये फिल्म चार सौ सात लोकेशन पे रिलीज़ करी जाएगी, जहां पर इस मूवी को शोज मिले हैं अट्ठारह सौ। और दोस्तों इस फिल्म ने अभी तक हम सभी के बीच में तेरह हज़ार टिकटें सेल कर दी है सत्रह दिनों में। यानी कि दोस्तों यहां पर film Jawan all time blockbuster होने के लिए तैयार हो चुकी है। अब दोस्तों आपके ओपिनियन क्या है कि जिस दिन जवान मूवी रिलीज़ होगी अपने पहले दिन की ओपनिंग कितने करोड़ की लेगी, पचास करोड़, साठ करोड़, अस्सी करोड़, सौ करोड़ या फिर डेढ़ सौ करोड़? कमेंट करके जरूर बताइएगा। जय हिंद, वंदे मातरम। ध्यान रखिएगा अपना और अपने माता पिता का और आपके भाई के चैनल एवी Box office को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।